हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ias प्रिपरेशन के लिए 12th के बाद कौन से सब्जेक्ट लेने चाहिए। दोस्तों ये जो प्रश्न होता है वो काफ़ी कैंडिडेट्स का होता है और वो जानना चाहते हैं कि 12th करने के बाद मैं क्या पढ़ूं, किस स्ट्रीम में जाऊं, बीए करूं, बीएससी करूं, बीटेक करूं, बीबीए करूं, बीसीए करूं, क्या करूं जिससे कि मेरा क्या ias में सिलेक्शन हो जाए। तो दोस्तों इसी टॉपिक पर इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों चलिए हम बात कर लेते हैं सबसे पहले 12th के बाद आपको क्या करना चाहिए ias एग्जाम के लिए। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप ias की तैयारी करने के बारे में सोच रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको पता होना चाहिए कि ias के पेपर में जो आपका हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, जो भी आपके सोशल साइंस के सब्जेक्ट होते हैं वो आया करते हैं। अब दोस्तों ऑब्वियस सी बात है कि अगर हम सोशल साइंस के सब्जेक्ट की बात करें तो आपको बीए करना चाहिए, ये एक नॉर्मल सी बात है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको बीए करना चाहिए। लेकिन दोस्तों मैं अगर अपनी राय दूं तो मैं कहता हूं कि आपको बीए नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यदि आप सिर्फ ये सोच के प्रिपरेशन कर रहे हैं ias का कि आई-, आपका ias में सिलेक्शन 100% हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी श्योर नहीं है। क्योंकि दोस्तों आपको कहीं ना कहीं सच्चाई को समझना होगा और आपको जो upsc में जो ias बनते हैं उनका सक्सेस रेट को समझना होगा। क्योंकि दोस्तों आपको पता होना चाहिए लाखों की संख्या में युवा आवेदन करते हैं, लेकिन जॉब्स क्या है काफ़ी कम होती हैं, तो जिसके चलते क्या है कि आप ये श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते हैं कि आपका जॉब लग ही जाएगा। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे तो क्या कहना चाहता हूं मैं, दोस्तों मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि आप कोशिश ये करिए जब आप 12th कर लेते हैं तो आप कोशिश ये करिए कि आप सबसे पहले प्रोफेशनल कोर्स में जाएं। प्रोफेशनल कोर्स में इसलिए जाएं क्योंकि वहाँ पे आपकी क्या नॉलेज काफ़ी इनहेंस करेगी। जैसे आप बीबीए कर सकते हैं, बीसीए कर सकते हैं, आप बीटेक कर सकते हैं, तो इस तरीके के जो भी कोर्सेस हैं वो आप कोर्सेस कर सकते हैं, वहाँ से क्या आपकी नॉलेज इनहेंस करेगी। अब दोस्तों यहाँ पर क्या है, अगर आप प्रोफेशनल कोर्स करेंगे तो आपको पढ़ना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है पढ़ना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों एक बात ये भी ध्यान रखिएगा, इन केस आप ias नहीं बन पाए प्रिपरेशन करने के बाद, तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन ये भी है कि आप प्राइवेट जॉब अच्छी पकड़ सकते हैं। दोस्तों आपको पता होना चाहिए आप बीए करते हैं और आप बीसीए करते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि बीसीए वाले को जो जॉब है वो बीए के कंपैरिजन में थोड़ी अच्छी मिलेगी। और दोस्तों और अगर आप मान लीजिए कोई एक ऐसा कोर्स करते हैं जिसकी डिमांड कम है और आपने उसको करके बैठ गए, तो दोस्तों वहाँ पे अगर आप गवर्नमेंट जॉब ias में सक्सेस नहीं हो पाए तो दोस्तों आपको कहीं ना कहीं पैसे तो कमाने ही पड़ेंगे अपनी लाइफ को जीने के लिए, तो फिर उस जगह आपकी जो लाइफ है वो डिफ़िकल्टी में आ सकती है और आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ सकती है। तो इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप एक ऐसे ऑप्शन को चूज़ करिए जो आपकी लाइफ में आपको क्या है आगे जाके प्रॉब्लम ना करे। दोस्तों जैसे अगर हम मान लेते हैं, जैसे मान लीजिए आपने बीटेक किया या फिर आपने बीबीए किया या फिर आपने बीसीए किया, अब दोस्तों आपको यहाँ पर क्या होगा, अपने जो कोर्सेज के बारे में जानकारी होगी वो पढ़नी पड़ेगी, ऑब्वियस सी बात है। अब दोस्तों इसके पैरेलल में आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी ias की प्रिपरेशन कर सकते हैं। और दोस्तों जैसे अगर मान लीजिए आपका आर्ट में ही इंटरेस्ट है, आपको आर्ट सब्जेक्ट अच्छे लगते हैं, तो दोस्तों आप बीए कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। बट ये ध्यान रखिएगा जो भी करें सोच समझ के करें कि उसका फ्यूचर में क्या स्कोप है। और दोस्तों एक बात ये भी ध्यान रखिए, ias प्रिपरेशन से पहले जब आप ias की तैयारी करते हैं तो सक्सेस रेट समझिए कि कितने लोग आवेदन करते हैं, कितने लोग सफल होते हैं और लोग सफल क्यों नहीं हो पाते हैं, क्या रीजंस होते हैं। उन सारी चीज़ों को समझने के बाद जब आप अपनी प्रिपरेशन करते हैं ias की, तो फिर आप सारी चीज़ों को समझ जाते हैं। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ias प्रिपरेशन से संबंधित काफ़ी वीडियोस हमने आपके लिए बनाए हुए हैं कि कैसे तैयारी करना है, किन बातों का ध्यान रखना है, कौन सी वो मिस्टेक्स है जिसके कारण काफ़ी कैंडिडेट को प्रॉब्लम्स हो जाती है। दोस्तों इसके लिए प्लेलिस्ट का नाम है ias ips IFS playlist. इस प्लेलिस्ट में आपको काफ़ी वीडियोस मिलेंगे रिगार्डिंग ias एग्जाम। दोस्तों इन, इन सारे वीडियोस को आप जरूर देखिए क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं यही कहना चाहूँगा, किसी भी कोर्स को करने से पहले, 12th के बाद जो भी आप करियर ऑप्शन सोचना चाह रहे हैं दोस्तों, कुछ भी करने से पहले जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी आपकी चॉइस है, उसका फ्यूचर का स्कोप देखिए, उसका फ्यूचर का क्या स्कोप है। और दोस्तों सिर्फ ये सोच के प्रिपरेशन मत कीजिए कि आपका ias में 100% सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों किसी भी चीज़ की कोई भी गारंटी नहीं होती है। दोस्तों काफ़ी लोग आपने देखा है, आपको पता होना चाहिए दोस्तों, कुछ लोग ये सोचते हैं कि मतलब जो है होगा कैसे नहीं। तो दोस्तों इस बात की क्या गारंटी होगा कैसे नहीं। दोस्तों लाखों युवा हैं जो यही कहते हैं होगा कैसे नहीं, मैं पढ़ता रहूँगा, पढ़ता रहूँगा, लगा रहूँगा, मेहनत करता रहूँगा। दोस्तों काफ़ी लोग यही कहते रहते हैं, लेकिन दोस्तों ये भी कहीं ना कहीं रियलिटी है कि सभी लोगों की जॉब नहीं लग सकती है, क्योंकि दोस्तों वैकेंसी इतनी कम है, तो फिर आप खुद सोच के देखिए कैसे जॉब लग सकती है। दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा, आप रियलिटी में जिए ना कि सपनों में जिए। अगर आप रियलिटी को जानकर आगे बढ़ेंगे तो दोस्तों आपकी लाइफ में कभी प्रॉब्लम्स नहीं आएगी और आप ही खुद अपने आप में काफ़ी अच्छा महसूस करेंगे। और दोस्तों यदि कुछ पूछना चाहते हैं दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपनी प्रॉब्लम को डालिए, दोस्तों हम उसका आपको बहुत रिस्पॉन्स कर देंगे। और दोस्तों आपके लिए ऐसे वीडियो हम लाते रहते हैं, तो ऐसे वीडियोस पाने के लिए जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं। दोस्तों अगर आप ऐसा करते हैं जब भी हम नेक्स्ट लाइन सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाएगा। And thanks for watching our video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।